मोमिनपुरा फुटबॉल ग्राउंड में एक कुख्यात अपराधी को पुलिस ने देसी कट्टे के साथ धर दबोचा है। आरोपी का नाम मोहम्मद फयाज मोहम्मद नियाज गरीब नवाज मस्जिद मोमिनपुरा निवासी है। मोहम्मद फयाज से 2 जिंदा कारतूस सहित करीब 17,000 रुपए का माल जब्त किया गया है। तहसील पुलिस को मिली जानकारी के आधार पर रविवार देर रात एक अपराधी को देसी कट्टे के साथ दबोचा। पकड़ा गया आरोपी मोमिनपुरा निवासी मोहम्मद फयाज मोहम्मद नियाज बताया गया है। रविवार रात पुलिस दस्ता परिसर में गश्त कर रहा था। ऐसे दौरान जानकारी मिली कि मोमिनपुरा के फुटबॉल ग्राउंड के समीप एक अपराधी संदेहास्पद स्थिति में घूम रहा है। उसके पास पिस्तौल भी है। खबर मिलते ही पुलिस दस्ते ने परिसर में घेराबंदी की। पुलिस को देखते ही फयाज ने भागने का प्रयास किया, लेकिन पहले ही घेराबंदी होने के कारण भाग नहीं पाया। उसकी तलाशी लेने पर कमर से देसी कट्टा निकला। पैंट की जेब की तलाशी लेने पर 2 जिंदा कारतूस भी बरामद हुए।
कल रात को हमें गुप्त इंफॉर्मेशन प्राप्त हुई कि मोमिनपुरा निवासी मोहम्मद फैयाज वल्द मोहम्मद नियाज उम्र 21 साल एक गुनहगार कुछ सस्पेक्टेड आर्म्स लेके घूम रहा है। ये इंफॉर्मेशन को हमने वेरीफाई करके हमारे अधीनस्थ API Sandeep Bagul, head constable Laxman Sende, Kishore Garwale इनको उस एरिया में पेट्रोलिंग के लिए भेजा। तब रात को करीब 1:30 बजे के दरमियान मोमिनपुरा स्थित फुटबॉल ग्राउंड में मोहम्मद फैयाज, जो कि वो पुराना क्रिमिनल है, पूरे स्टाफ उसको पहचानता था, उसको धर दबोच लिए। तब उसके कमर के अंदर एक पीतल की देसी बनावटी की पिस्तौल कीमत 15,000 रुपये और 2 लाइव कारतूस उसके पास मिले 2,000 के। इसलिए उनको पंच के सामने हिरासत में लेके पुलिस स्टेशन में मोहम्मद फैयाज वल्द मोहम्मद नियाज उम्र 21 साल गरीब नवाज मस्जिद मोमिनपुरा, इसके ऊपर पुलिस स्टेशन तहसील में अपराध नंबर 542/2021 धारा 3, 7, 25 आर्म एक्ट ये गुना दाखिल करके विद्यमान कोर्ट में उनको आज पुटअप करके उनका PCR प्राप्त किया। जबकि आरोपी मोहम्मद फैयाज रिकॉर्ड का गुनहगार है, उसके ऊपर इसके पहले हत्या, गंभीर दुखापत के 5-6 गुने दाखिल है। इसलिए उन्होंने पिस्तौल किसके काम के लिए लाए थे और कहाँ से लाए थे, इसका अभी तपास PCR में चलेगा।
उसे गिरफ्तार कर आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। फयाज के खिलाफ पहले भी आपराधिक मामले दर्ज हो चुके हैं, इसलिए संदेह है कि वह किसी वारदात को अंजाम देने की तैयारी में था। उसने कट्टा कब और कहां से खरीदा, इसकी जांच भी की जा रही है। डीसीपी लोहित मतानी और एसीपी संजय धुर्वे के मार्गदर्शन में inspector Jayesh Bhandarkar, Baliram Singh Pardesi, head constable Laxman Shende, Nazir Sheikh और इकबाल शेख ने कार्रवाई को अंजाम दिया। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।